हाय एवरीवन, आज मैं आपको MNCs के बारे में बताऊंगी। MNC का फुल फॉर्म है MULTINATIONAL CORPORATION। MNCs वो कंपनीज होती हैं जो एक से ज़्यादा कंट्रीज में ऑपरेट करती है। एक तो MNC की होम कंट्री होती है जहाँ पे MNC का हेडक्वार्टर होता है और जहाँ से वो कंट्रोल करती है अपने ऑपरेशंस पूरे वर्ल्ड में। अगर कोई कंपनी है जो दो देश में ऑपरेट करी तो हम उसे भी MNC कहेंगे, मतलब एक से अधिक देश होना चाहिए। इससे क्या होता है, MNCs को बहुत सारे फायदे मिलते हैं। जिस देश में सस्ते में लेबर मिल जाए वो वहाँ से लेबर ले लेगी, जिसमें जिस देश में सस्ते में रॉ मटेरियल्स मिल जाए वो वहाँ से रॉ मटेरियल्स खरीद लेगी। जहाँ फैक्ट्री मतलब फैक्ट्री लगाने का और फैक्ट्री में सामान बनाने का खर्चा कम हो उस देश में वो अपना सामान बनाएगी। तो इस हिसाब से कंपनीज को बहुत सारे बेनिफिट्स भी मिलते हैं। फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है multinational companies की कि ह्यूज साइज, multinational company बहुत बड़ी होती है और उनके पास बहुत सारे रिसोर्सेज होते हैं, फाइनेंशियल रिसोर्सेज भी, ह्यूमन रिसोर्सेज भी और फिजिकल रिसोर्सेज भी। उन multinational company में प्रोफेशनल मैनेजमेंट होते हैं, सारे के सारे एम्प्लॉयज एक्सपर्ट्स होते हैं, प्रोफेशनल्स होते हैं अपने फील्ड में, और रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम होता ही रहता है और रिसर्च एंड डेवलपमेंट की मदद से इनोवेशंस होता ही रहता है, नए नए प्रकार के प्रोडक्ट्स लॉन्च होते हैं मार्केट में, फिर एक कम एक देश में वो लागू होता है, देखा जाता है कि प्रोडक्ट सक्सेसफुल है कि नहीं, फिर बाकी सारे देशों में उस प्रोडक्ट को लॉन्च किया जाता है। इस हिसाब से कंपनी अपने प्रॉफिट्स को भी बढ़ा सकती है।